हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे M I Redmi Note eleven T five G में और Realme Narzo thirty five G में और देखते हैं कि बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले क्वालिटी से। तो एम आई की है डिस्प्ले सिक्स पॉइंट सिक्स इंच की, रियलमी की डिस्प्ले सिक्स पॉइंट फाइव इंच की और दोनों फ़ोनों का रेजुलेशन एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस सौ पिक्सल और दोनों फ़ोन की screen I P S L C D display और दोनों ही फ़ोनों में आपको नाइनटीन हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है। बात करते हैं प्रोसेसर की, तो एम आई का है मेट का डायमेंसिटी आठ सौ दस का और C P U two point four gigahertz octa core का और सिक्स नैनोमीटर्स का पिन फैट और रियलमी का जो प्रोसेसर है वो है मेट ए का डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड का, C P U two point two gigahertz octa core का और सेवन नैनोमीटर्स का फिनफेट और जी पी यू है जी बावन का। प्रोसेसर क्वालिटी में एम आई बेस्ट है। बात करते हैं बैक कैमरे की, तो एम आई का है डुअल मेन कैमरा है पचास का और रियलमी का है ट्रिपल जो मेन कैमरा है फोर्टी एट का। बात करते हैं फ्रंट कैमरे की, तो दोनों का सेम है, सोलह पिक्सल का मिल जाता है पंच और डिस्प्ले के साथ। बात करते हैं बैटरी लाइफ की, तो दोनों में सेम है, पाँच हज़ार एम एच की मिल जाती है और दोनों फ़ोन की बैटरी लाइफ नोनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। बात करते हैं चार्जर की, तो एम आई में है तैंतीस वाट का, रियलमी में है एटीन वाट का। दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है, दोनों में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी मिल जाता है। और आपको एम आई में ट्रिपल सिम नहीं मिलती, रियलमी में ट्रिपल सिम मिलती है। और एम आई में रैम है छः जी बी और आठ जी बी की और रियलमी में रैम है चार जी बी और छः जी बी की। और एम आई की जो मेमोरी है वो है चौंसठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी की, रियलमी की जो मेमोरी है वो है एक सौ अट्ठाईस जी बी की। और दोनों ही फ़ोनों में आपको एंड्रॉयड इलेवन मिलता है। बात करते हैं प्राइस की, तो एम आई का है स्टार्टिंग पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, रियलमी का है स्टार्टिंग चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई फ़ोन लेना है तो आप एम आई के साथ जा सकते हो, ये बेस्ट है, बाकी आपकी चॉइस है।